आपके अपने चैनल jogi sir ki pathshala को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।
वीडियो में प्लस टू क्लास के मैथ सब्जेक्ट के चैप्टर नंबर 3 matrices की एक्सरसाइज 3.4 के क्वेश्चन नंबर 5, 6 और 7 को सॉल्व कर रहे हैं। क्या है इनका, हमने इन्वर्स निकालना है यूजिंग एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन। तो रो ट्रांसफॉर्मेशन हम यूज करते हैं यहाँ पे। लेट इट इज ए, अगर ए मैट्रिक्स है तो ए को हम कैसे लिख सकते हैं, आइडेंटिटी इनटू ए, क्योंकि हम रो ट्रांसफॉर्मेशन लिख रहे थे, अगर कॉलम होता तो हम ए इंटू आई लेते। तो हम लिख सकते हैं क्या, 2174 can be written as 1001 into A. ठीक है, अब इनको चेंज कर दीजिए, आर वन को यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं, are to से इंटरचेंज कर दीजिए। इंटरचेंज किया तो ये बन गया सेवन फोर एंड टू वन। यहाँ पे करोगे तो वही ऑपरेशन यहाँ पे लगाएंगे हम, मीन 0 1 एंड 1 0 हो गया। ठीक है, अब नेक्स्ट में हमने क्या करना है, इसको 1 बनाना है। 1 बनाना है तो हम क्या करें, इसका 3 टाइम्स मल्टीप्लाई, इसमें से माइनस कर दो। तो हमने आर वन पे ऑपरेशन लगाया कि R one minus R one minus three of R two, क्या बना, ये 1 बन गया। इसमें से इसका 3 टाइम माइनस करोगे तो 4 माइनस थ्री वन बन जाएगा। ये एज इट इज़ है हमारे पास। ठीक है, तो ये क्या बनेगा, 0 में से इसका 3 टाइम माइनस करेंगे तो माइनस का 3 हो गया, इसमें से इसका 3 टाइम माइनस करेंगे 1, 1 एंड 0 हो गया। ठीक है, अब इसको हमने क्या करना है, 0 बनाना है। तो 0 बनाना है मीन्स are to पे ऑपरेशन लगाया, R two minus twice of R one, इसका ट्वाइस हमने माइनस कर दिया तो क्या बनेगा, किसके ऊपर ऑपरेशन लगा रहे हैं, सेकंड। तो फर्स्ट तो एज इट इज लिख दीजिए, इसमें से इसका डबल 0, इसमें से इसका डबल माइनस एक, यहाँ पे करेंगे R one as it is लिखेंगे माइनस थ्री वन। अब इसमें से इसका डबल माइनस करना है, वन माइनस थ्री इंटू टू, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और 6 हो जाएगा, ये क्या बन जाएगा 7। और इसमें से इसका डबल माइनस करोगे, डबल माइनस करेंगे तो 2, दैट इज माइनस का 2 इंटू ए हो गया। अब इसको हमने क्या बनाना है, प्लस वन बनाना है। ठीक है, तो हमने are to पे ऑपरेशन लगाया, दैट इज क्या लगाया, minus one into R two, minus one से मल्टीप्लाई कर दिया। फर्स्ट रो पे कोई ऑपरेशन नहीं, इसको मल्टीप्लाई किया 0 और ये बन गया प्लस का 1। यहाँ पे आर वन पे कोई ऑपरेशन नहीं, बट इसको माइनस वन से मल्टीप्लाई करें, माइनस का 7 और प्लस का 2 इंटू ए बन गया। अब क्या बच गया, सिर्फ हमने इसको 0 बनाना है। अगर इसको 0 बनाना है तो हमने आर वन पे ऑपरेशन लगाना पड़ेगा, that is R one minus R two.
One minus zero one, one minus one zero, zero and one, इसके ऊपर तो सेकंड पे कोई ऑपरेशन नहीं था। अब इसमें से ये माइनस करोगे, minus three minus minus plus, अ, हो जाएगा, तो प्लस का हमारे पास कितना बचेगा, four, one minus two minus one, minus seven and two is हमारे पास क्या हो गया, इसकी वैल्यू आ गई। अब देखिए ये into this A into something that is identity. तो आइडेंटिटी जो मैट्रिक्स है वो मान लीजिए अगर b इंटू ए है तो ये b इसका क्या हो जाएगा, inverse. So A inverse is equal to four minus one minus seven two हमारा आंसर आ गया। सिंपल सा था। चलिए नेक्स्ट में फिर हम इसको ए मान लेते हैं, मान लीजिए ए है तो हम कैसे लिख सकते हैं, A is equal to I into A, means हमारे पास हम क्या लिख सकते हैं कि two five one three is equal to identity one zero zero one into A, ऐसा लिख सकते हैं। हम क्या करें, इसको हमने वन बनाना है, या तो हम इसको चेंज ही कर दें, हमारी मर्जी है, इनको चेंज कर दें हम, या फिर इसमें से हमने आर वन पे ऑपरेशन लगा दिया कि R one minus R one minus R two, इसमें से ये माइनस कर दिया, टू माइनस वन वन हो ही जाएगा, तो क्या बनेगा हमारे पास बन गया वन, फाइव में से थ्री जाएगा टू, और ये one three and then it is R one minus R two means one minus zero one, zero minus one minus one, zero and one and it is A. अब इसको क्या बनाना है, जीरो बनाना है, तो हमने ऑपरेशन लगाया क्या कि are to पे ऑपरेशन लगाया, R two minus R one, इसके ऊपर ऑपरेशन लगाया, क्या बना, ऊपर तो हमारे पास रह गया वन टू, वो तो एज इट इज रहेगा, इसमें से ये माइनस करेंगे जीरो, इसमें से ये माइनस करेंगे क्या हो गया, वन हो गया। अब आर वन पे तो कोई ऑपरेशन नहीं था, इसमें से ये माइनस करेंगे तो क्या बनेगा, माइनस वन, इसमें से माइनस करेंगे माइनस माइनस क्या बन जाएगा, प्लस, तो क्या बन जाएगा टू, इंटू हो गया हमारा ए। अब क्या बचा हमारा, सिर्फ इसको हमने क्या बनाना है, जीरो बनाना है। तो हम क्या करें, आर वन पे ऑपरेशन लगा दिया कि R one minus twice of R two, इसका ट्वाइस हमने माइनस कर दिया, तो क्या बनेगा, ये हमारा बन गया वन माइनस जीरो, तो ट्वाइस करेंगे जीरो ही रहेगा, वन हो गया, इसमें से इसका ट्वाइस माइनस करेंगे जीरो हो गया, जीरो एंड वन। अब इसमें आर वन में से इसका ट्वाइस माइनस करते हैं तो one minus two into minus one, तो माइनस माइनस तो प्लस हो जाएगा, तो ये हमारे पास कितना बनेगा, थ्री बन जाएगा, ठीक है। इसमें से इसका ट्वाइस माइनस करते हैं, मतलब minus one minus of टू इंटू टू, तो माइनस का कितना बन जाएगा, माइनस का फाइव बन गया, और यहाँ पे minus one and two into A. तो ये हमारे पास क्या बन गया, आइडेंटिटी मैट्रिक्स बन गया हमारा। ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स, हमने आइडेंटिटी मैट्रिक्स ही बनाना था, तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, I is equal to B into A. तो बी हमारा क्या हो गया, इसका इनवर्स हो गया। So A inverse is three minus five minus one and two is answer. ठीक है, ये हो गया इसका इनवर्स। अब थर्ड में भी हम सेम ही करते हैं, इसको हमने ए मान लिया, let A is equal to, तो ए को हम कैसे लिख सकते हैं, A is equal to I into A, means हम three one five two is equal to किसके, आइडेंटिटी वन ज़ीरो ज़ीरो वन और इंटू ए लिख सकते हैं। ठीक है, क्या करें, पहले इंटरचेंज कर लीजिए आप। हमने आर वन को are to से इंटरचेंज कर लिया, चेंज कर लिया तो हम क्या करेंगे, हमारे पास ये बन जाएगा फाइव टू थ्री एंड वन हो जाएगा। ठीक है, बन गया। यहाँ पे भी आप इंटरचेंज करेंगे तो क्या बनेगा, zero one and one zero into A हो गया। अब हमने क्या किया, इसमें से इसका डबल हम माइनस कर रहे हैं। हमने आर वन पे ऑपरेशन किया, R one minus twice of R two, क्या बनेगा, इसमें से इसका डबल माइनस करूं तो माइनस का क्या बचेगा, one, five minus six minus one. इसमें से इसका अगर मैं डबल माइनस करता हूं तो ये क्या बचेगा, जीरो ही तो बचेगा, इसके ऊपर तो कोई ऑपरेशन नहीं, थ्री इंटू वन ये हमारा हो गया। इसमें से इसका डबल माइनस करोगे तो जीरो माइनस टू मतलब माइनस टू हो गया, वन माइनस ये तो जीरो ही है तो क्या रहेगा वन, और ये वैल्यू होगी वन जीरो इंटू ए। अब इसको हमें क्या बनाना है, प्लस वन बनाना है, तो हम क्या करेंगे, R one is equal to minus one into R one. तो फिर ऑपरेशन किया हमने, ये प्लस का वन बन गया जीरो, ये थ्री एंड वन, और ये क्या बन गया हमारा, माइनस वन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं आप तो प्लस का टू और minus one, one zero into A बन गया। अब क्या रह गया, सिर्फ इसको हमें जीरो बनाना रह गया, तो हम जीरो बनाते हैं, are to के ऊपर ऑपरेशन लगाएंगे, R two minus three of R one, इसका थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई इसमें से माइनस कर दीजिए, क्या बनेगा, ये तो आर वन पे कोई ऑपरेशन नहीं है तो वन जीरो हो गया, इसमें से इसका थ्री टाइम मल्टीप्लाई करते हैं जीरो हो गया, इसमें से वन ही रहेगा। ये क्या हो जाएगा, आर वन पे कोई ऑपरेशन नहीं है तो टू माइनस वन ही रहेगा। अब इसमें से इसका थ्री टाइम्स माइनस करो, थ्री टू जा six, one minus six that is minus का फाइव। इसमें से इसका थ्री टाइम्स माइनस करेंगे, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो प्लस का कितना हो जाएगा, थ्री इंटू ए हो गया हमारे पास। ठीक है, अब ये identity is equal to this into this matrix, means हमारे पास अगर हम आइडेंटिटी लिखते हैं तो ये b इंटू ए और b इसका इनवर्स हो गया तो A inverse is equal to how much, two minus one minus five and three. ये था हमारा तीनों क्वेश्चन हो गए इसके, बड़े आसान से थे, ठीक है। चलिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम अगले क्वेश्चन के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।